एक लड़की अपने घरवालों के खिलाब जाकर अपने प्रेमी के साथ लिविन रिलेसंसिप में रहती है और उसके बाद क्या होता दोस्तों वह लड़की अचानक घर से गायब हो जाती है और साथ महीने बाद खुलता है बहुत बड़ा राज आखरवे लड़की कहां गायब हुई थी उसके साथ हुआ क्या था इस घरवालों की पूरी सचाई जानने के लिए आप हमारे वीडियो को अंतर तक जरूर देखेगा नमस्कार मैं हूं सुदेश कुमार और तिरची बाद चलन में आपका स्वागत है दोस्तों यह घरणा है उत्तर प्रिदेश के गाजियाबाद के इंदरापुरं थाना के राम विहर कलोनी की राम विहर कलोनी में उमेश नाम का एक व्यक्ति रहा करता है जिसकी उमर 55 साल है उसके घर में उसकी पत्नी रहा करती है जिसकी उमर होती है 50 साल और उसका नाम होता है बिट्टो और उन दोनों की एक बेटी होती है जिसका नाम दिव्या होता है दिव्या की उमर 35 साल हो चली थी अभी तक उसने साधी नहीं की थी इधर उधर जौब किया करती थी और तरह तरह के लड़कों के साथ आराम से अपना समय गुजारा करती थी उसे अभी तक साधी की जवरत नहीं थी अब क्या होता दोस्तों उसके घरवाले खूब कहते हैं उससे कि बेटी तु हमारी अकेली बेटी है तु साधी कर ले घरवालों को वो पागल बना देती थी कि मम्मी पापा मैं तुम्हें चोड़ कर कहीं नहीं जाऊंगी और दोस्तों उसके बापजूद वे दूसरे लड़ दिव्या रमन के साथ रेलेशनसिप में रहना चाहती है दिव्या के माबाप उससे मना कर देते हैं कि नहीं इसके साथ रेलेशनसिप में मत रहो इससे साधी ही कर लो अगर तुम्हें इसके साथ रहना है तो लेकिन दोस्तों दिव्या अपने माबाप की नहीं मानती है और अपने नए प्रेमीर रमन सिंग के साथ रिलेसंसिप में रहने लगती है अलग एक कमरा किराय पर ले करके अब वे दोनों आराम से समय गुजारते हैं और कुछ समय के बाद दोस्तों अब उनके घर में एक बच्चा पैदा हो जाता है लड़का वे दोनों ही लड़के को पाल रहे होते हैं वे दोनों जौब किया करते हैं और अच्चे से समय को जड़ रहा होता है लेकिन दोस्तों यहाँ पर रमन कुमार के जो माबाप थे उनको ये पता नहीं था कि उनका बेटा आखर सहर में क्या गुल खिला रहा है वे तो उसके लिए साधी के लिए लड़की ढूंड रहे थे दोस्तो अब क्या होता है उनका जो बेटा होता है वे दो साल का हो जाता है और अब रमन कुमार के घरवाले उसके लिए लड़की ढूंडते हैं और उसको घर पर बुलाते हैं और रमन कुमार के घरवालों को पता लग चुका था किसी और के थुरू कि उनका बेटा किसी लड़की के साथ रिलेसंसिट में रहता है इसलिए घरवालों ने लड़की उसके लिए बहुत जल्दी ढूंडी थी जिससे कि उसकी साधी हो जाए और अपना घर परिवार चलाए दोस्तों अपने बेटे को रमन कुमार को उसके घरवाले अपने घर बलाते हैं और घर जैसे ही आता है तो उसकी साधी करवा देते हैं अब साधी करवा देते हैं जवर जस्ती तो रमन कुमार की नई पतनी आ जाती है और उसके साथ रहता है कुछ दिन वहाँ पर रहता है तो रमन कुमार की पतनी को भी पता चल जाता है कि उनका पती रमन कुमार किसी दिव्या नाम की लड़की के रिलेसंसिप में रहा करता है अब दोस्तों यहाँ पर जो दिव्या होती है उसको भी पता चल जाता है कि उसका जो बॉइफ्रेंड है उसकी साधी करवादी है उसके घरवालों ने और उन दोनों का एक बच्चा भी हो चला था दो साल का लड़का अब क्या होता है रवन कुमार वापस दिव्या के पास आता है तो दिव्या कहती है कि तुम अपनी पत्नी को छोड़ दो मेरे साथ तो तुम पहले से ही रह रहे हो हमारा यह बच्चा भी है आगे किस तरह से होगा हमारा बच्चा भी है इसको पालना है बड़ा करना है दोस्त प्रानक दिव्या अपने घर से गायब हो जाती है और फिर क्या होता है रमन कुमार अपने बेटे को लेकर पुलिस थाने पहुंचता है और वहां जाकर कहता है एक सहाब मेरी जो पतनी थी दिव्या वे घर से गायब हो चुकी है अब इस बच्चे का भरन पोशन मुझे करना पड़ रहा है उसको ढूंड दीजिए दोस्तों यहां पर जो पुलिस होती है वह थोड़ा सा इस मामले को डिले करती है रिपोर्ट तो दर्ज कर लेती है लेकिन उसमें जादा खदम नहीं उठाती है और जो दिव्या की माबाप थे वह यह समझ रहे थे कि हमारी बेटी सह लेकिन जब उनको पता चलता है कि उनकी बेटी घर से गायब हो चुकी है तो वह भी तरफ ने लगते हैं और वह पुलिस थाने में जाकर रेपोर्ट दरज करते हैं और वह साप साप कहते हैं कि साप हमारी बेटी के साथ जो लड़का रहा करता था रामन कुमार उससे आप वे बार बार पुलिस थाने जाते और कहते हैं कि उस लड़के से पूस्ताज करिये रमन से हमारी बेटी का पता चल जाएगा दोस्तो जब 3-4 बार वह पुलिस थाने जाते हैं तो पुलिस के दमाग में भी एक बात उठती है कि क्यों न उस लड़के से पूश्ताच की जाए अब पुलिस रमन कुमार को बुला लेती है और उससे कुछ पूश्ताच करती है कि तुम्हारी पतनी कहा है और किस तरह से गायव हुई है पुलिस पूछ दे तुम्हारी पत्नी कव गई थी घर से किस टाइम गई थी तो रवन बताता है कि 18 मही को मेरी पत्नी घर से गायव हो चुकी है और मुझे पता नहीं वे कहा है घर पर मेरा बेटा अकेला था और मैं बेटे को लेकर आपके पास आ गया कि मेरी पत्नी घायव है और दोस्तो पुलिस उसकी कॉल डिटेल्स चेक करती है उसके फॉन की सीडिया लोकेशन वगेरा निकाली जाती है तो पुलिस को पता चलता है कि 18 मही को तो इसके फॉन की लोकेशन भी और दिव्या के फॉन की लोकेशन भी हिमाचल के सिम्ला में बोल रही थी यानि कि ये दोनों हिमाचल सिम्ला गई हुए थी लेकिन यहां पर रवन कुमान ने बताया कि मैं तो घर पर ही था मेरी पत्नी यहां से गायव हो गई अब दोस्तों पुलिस को समझने आ जाता है सारा कुछ अब पुलिस रवन को उठा लेती है सक्ती से पूस्ताश की जाती है तो रवन सारी घटना बया करने लगता है रवन कहता है कि मेरी गाव में भी साधी हो गई थी और इससे मैं रिलेसंसिप में रह रहा था और यह दोनों ही कह रही थी कि एक दूसरे को छोड़ दो यानि कि मेरी पत्नी इसको छोड़ने के लिए कहती और दिव्या मेरी पत्नी को छोड़ने के लिए कहती मैं मजबूर हो गया था परिसान हो गया था अब मैं करता भी तो क्या करता अपनी पत्नी को रास्ते से अटाता तो मेरे घर वाले मुझे घर में नहीं खुशने देते उसको अगर छोड़ता इसलिए मैंने दिव्या कोई छोड़ने का फैसला बना लिया और फिर इसको घुमाने के लिए 18 माई को हिमाचल ले जाता हूँ हिमाचल के सिमला में और वहाँ जाकर पहाड़ी के पासे हुए इसकी गरदन को गोट कर इसको जान से मार देता हूँ और इसकी लास को फिर वहीं पर फैंक देता हूँ उसके बाद वह अपने बेटे को गोद में लेकर पुलिस थाने पहुंचता है कि साहब इसकी मा गायब हो गई है घर से उसको ढून निका लिए उसके बाद दोस्तों पुलिस सिमला के पुलिस थाने में फौन करती है और वहाँ पूसती है क्या तो मैं कोई डैड वोडी मिली तो सिमला की जो पुलिस थाने में फौन की जाती है तो बताते हैं कि हाँ साहब आज से साथ महीने पहले हमें पहाड़ों के बीच में एक लड़की की डैड वोडी मिली थी और हमने सिनाक्त भी करवाई लेकिन किसी ने उसको पहचाना नहीं था इसलिए हमने उसका अंतिम संसकार कर दिया कुछ फोटो हमारे पास है उसके हाथ पर एक टैटू था उसके कपड़े और उसका फोटो भी हमारे पास है उन फोटोज को जब लिया जाता है और दिव्या के माबाप को दिखाया जाता है तो जो जो से दोने लगते हैं कहते हैं साव यही हमारी बेटी थी दिव्या अब दोस्तो पुलिस तुरंत रवन कुमार को रैस्ट करती है उसको जेल में भेज दिया जाता है उसके ओपर मुकदमा दर्ज किया जाता है तो दोस्तों यहाँ पर वही बात हो गई अवैस सम्मंदों का जो अंजाम होता है बहुती कतरनाक, बहुती दर्बनाक होता है यहाँ पर दिव्या ने अपने माबाब की बात नहीं मानी उस लड़के के चक्कर में फस गई और फिर लड़के नहीं उसको मौत के घट उतार दिया इस तरह की घटना इस समाज के अंदर हो जाती है आज कल यह बहुत ज़्यादा चलन चला हुआ है लिबिन में रहने का लेसनसिप में और फिर दोस्तो यह खिएते हैं कि भाई एक दूसरे को पहचान लेंगे यह कौन सा तरीका होता है एक दूसरे को बिना साधी के पहचानने का यहाँ पर यह बहुत ही गलत है यह हमारी सब्थथा नहीं है यह पस्चीवी देशों की सब्वेता थी जिसको यहाँ पर लागू किया गया है यह भारत वर्स है और यहाँ के नियम कायदे कानून अलग हैं जो कि बहुत ही अच्छे हैं हमारे समाज को सही दिसामे चलाने के लिए लेकिन दोस्तो आज कल कुछ उल्टा ही चला हुआ है लोग एक दूसरे के साथ लिविंग में रह लेते हैं पती को छोड़कर किसी के भी साथ लिविंग में रहा जा सकता है लेकिन यह गलत है इनसे घर पर इवाद तूटते हैं जिंदगिया वरवाद होती है और एक बसा बसा अगहर तबाह हो जाया करता है दोस्तों अगर आपको हमारा प्रोग्राम अच्छा लगता है तो इसको सेयर जरूर कर दिया करें हम आपके बहुत बहुत आभारी रहेंगे अगला प्रोग्राम में वजल्दी फिर से लेकर आउंगा किसी सची गटना के उपर तब तक आप खुश रहें, साथधान रहें रिस्तों की अमित को समझें जय हिंद, जय बारत